राजस्व आपने शराबबंदी से तो वैसे भी आपने खत्म किया, पर वो जो राजस्व का लॉस हुआ, जो रेवेन्यू का लॉस हुआ है हमारे स्टेट में, उसको कंपनसेट आप कैसे करेंगे? कि Bihar का राजस्व बढ़ाना है तो मुख्यमंत्री जी कैसे बढ़ाएंगे? भाई जब तक आप प्रदेश के राजस्व को नहीं बढ़ाएंगे, प्रदेश विकास कैसे करेगा? मुख्यमंत्री nitish kumar ji got zero vision for the betterment of our state and for the concerning issues of our state. उनको कोई आइडिया नहीं है भैया अच्छा क्यों चल रहा है, क्या है जो कि हम इस राज्य से सीखकर अपने राज्य में हम लोग, तो मुख्यमंत्री जी को जानकारी नहीं है भैया, he is got no vision. मुख्यमंत्री nitish kumar ji got zero vision for the betterment of our state and for the concerning issues of our state. उनको कोई आइडिया नहीं है भैया, उनको कुछ नहीं पता कि हम अपने आज की तारीख में मुख्यमंत्री जी से पांच स्कीम पूछ लीजिए कि Bihar का राजस्व बढ़ाना है तो मुख्यमंत्री जी कैसे बढ़ाएंगे? भाई जब तक आप प्रदेश के राजस्व को नहीं बढ़ाएंगे, प्रदेश विकास कैसे करेगा? जब तक प्रति व्यक्ति आय नहीं बढ़ेगी, पर कैपिटा इनकम नहीं बढ़ेगी, जब तक लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा नहीं आएगा तो वो प्रदेश कैसे विकास करेगा? मुख्यमंत्री जी से पांच आइडियाज पूछे कि भैया प्रदेश का राजस्व आप कैसे बढ़ाएंगे। राजस्व आपने शराबबंदी से तो वैसे भी आपने खत्म किया, अच्छी बात है भैया, कर देना चाहिए था, पर वो जो राजस्व का लॉस हुआ, जो रेवेन्यू का लॉस हुआ है हमारे स्टेट में, उसको कंपनसेट आप कैसे करेंगे? उसके लिए आपके पास क्या विजन है? मैं दावे के साथ कहता हूं मुख्यमंत्री जी एक आइडिया आपको नहीं दे पाएंगे। तो ऐसे ही जब ये लोग जाते हैं जनता दरबार में, धीरज जो आपका सवाल था, जब ये लोग जाते हैं वो बार बार जाते हैं जनता दरबार में वही व्यक्ति, क्योंकि उनकी समस्या का समाधान हो ही नहीं सकता। आज की तारीख में आप पूछे ना, मैं अभी जा रहा हूं, थोड़ी देर के बाद मैं सिवान जाऊंगा जहां पे लोग जहरीली शराब से मरे हैं। क्या है मुख्यमंत्री जी के पास विजन कि भैया अगली बार कम से कम कोई जहरीली शराब से ना मरे? क्या सोच है, क्या नी, क्या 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 नीति है उनके पास, क्या पॉलिसी है उनके पास? ऐसा वो क्या करेंगे ताकि ये लास्ट इंसिडेंट हो ऐसा जहरीली शराब को लेकर? नहीं है उनके पास भैया। इस कानून को और सशक्त करने का क्या माध्यम है? नहीं है मुख्यमंत्री जी के पास माध्यम। इसीलिए मैं कहता हूं ये मुख्यमंत्री जीरो विजन के मुख्यमंत्री हैं। अब इनके पास किसी समस्या का कोई समाधान नहीं है। बक्सर का क्यों समाधान पिछले सौ दिन में नहीं निकला? किसान आज भी उचित मुआवजे के लिए वहां पर बैठे हुए हैं, उचित मुआवजे की मांग कर रहे हैं। भाई सही है भाई, जिसकी जमीन आप दो हज़ार बाईस में ले रहे हो, आप उसको दो हज़ार तेरह चौदह वाला मुआवजा क्यों दे रहे हो, क्यों दे रहे हो? पर क्या सोल्यूशन है उनके पास? कोई सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि उन्होंने कभी रिव्यू ही नहीं किया। जो वो वहां की जमीन के जो रेट्स होने चाहिए उसका उसका रिवीजन ही नहीं हुआ अभी तक। तो किसी समस्या का समाधान मुख्यमंत्री nitish kumar जी के पास आज की तारीख में है ही नहीं। और ये सिर्फ जन जागरूकता से ही, जनता के जागरूक होने से ही अब समस्या का समाधान निकल सकता है। और यही प्रयास आज मैं आप लोग के सामने कर रहा हूं।